Hello everyone, welcome to my channel. Friends, आज हम लोग basic electrical engineering का पार्ट नंबर 16 डिस्कस करेंगे। क्वेश्चन नंबर 87, a 220 volt 200 watt bulb and a 220 volt 100 watt bulb are connected in series across a 220 volt supply. The power consumed by them will be. तो फ्रेंड्स, क्वेश्चन में आपसे ये बोला गया है 200 वॉट का बल्ब है और एक 100 वॉट का बल्ब है, दोनों को सीरीज में कनेक्ट किया गया है और उनके कौन जो वोल्टेज है वो 220 वोल्ट है। तो आपको ये बताना है कि पावर कंज्यूम कितना होगा। फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन को मैं आपको सॉल्व करने के दो तरीके बताऊंगा। सबसे पहले हम लोग मेथड नंबर 1 की बात करते हैं, ठीक है। तो देखिए, आपको P1 की वैल्यू गिवन है, P1 आपको गिवन है 200 what, V1 कितना है फ्रेंड्स, ये है 220 वोल्ट, ठीक है। सेम आपको P2 कितना गिवन है, P2 आपको गिवन है 100 वॉट और वोल्टेज की वैल्यू कितनी गिवन है फ्रेंड, 220 वोल्ट। अभी हम लोग मेथड नंबर 1 की बात कर रहे हैं, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ मेथड नंबर 1, मेथड 1। अब देखिए फ्रेंड, पावर इक्वल टू क्या होता है, P बराबर फ्रेंड्स होता है बी स्क्वायर अपॉन आर। तो यहाँ से आर क्या हो जाएगा, आर हो जाएगा वी स्क्वायर अपॉन पी। तो अगर अब मुझे आर वन को सॉल्व करना तो मैं क्या लिखूंगा, V one square upon P one. V one कितना है 220 मल्टीप्लाई बाय 220 अपॉन पी वन की वैल्यू फ्रेंड्स कितनी है 200। अब इसको सॉल्व कर लीजिए, कितना हो जाएगा 484 अपॉन 2, यहाँ से कितना हो जाएगा two two forty two, two forty two ohm. अब सेम आप are to को सॉल्व कर लीजिए, तो are to बराबर क्या हो जाएगा V two square upon P two. V two value कितनी है 220 मल्टीप्लाई बाई 220 अपॉन और पी टू वैल्यू कितनी है 100। यहाँ से कितना हो जाएगा 22 मल्टीप्लाई बाई 22, ये मिल जाएगा आपको 484 ओम, ठीक है। अब आप क्या यहाँ पे लिख लीजिए, दोनों सीरीज में है तो आर इक्विवेलेंट की वैल्यू फाइंड कर लीजिए, तो दोनों ऐड हो जाएंगे, R one plus R two, two forty two plus four eighty four, difference कितना हो जाएगा 726 ओम, ठीक है। अब इसको आगे सॉल्व करते हैं। अब देखिए आपसे पावर पूछी गई थी, टोटल पावर, तो आप क्या लिखेंगे यहाँ पे, P total equal to V square upon R, R equivalent यहाँ पे मैं लिख देता हूँ आर इक्विवेलेंट। तो टोटल वोल्टेज कितने हैं friend, 220, 220 multiply by 220 और आर इक्विवेलेंट की वैल्यू कितनी आई थी फ्रेंड, 726।
ये कितना आ जाएगा 48400 अपॉन 726। आप इसको सॉल्व करेंगे आपको मिल जाएगा 66.66 वाट। तो फ्रेंड ये हो गया मेथड नंबर 1। इस तरीके से आप टोटल पावर कंज्यूम निकाल सकते हैं। यहाँ पर मैं लिखता हूँ मेथड नंबर 2। देखिए फ्रेंड्स आप क्या करेंगे, मैं आपको फार्मूला बता रहा हूँ। P total equal to P one multiply by P two upon P one plus P two. Simple आपको ना ये वाला फार्मूला यूज़ करना है, वैल्यू पुट करनी है। तो पी वन की वैल्यू थी 200, पी टू की वैल्यू कितनी थी फ्रेंड 100। और आप दोनों को सम कर लीजिए, 200 प्लस 100, यहाँ से कितना आ जाएगा, ठीक है, अपॉन में 300। इसको आप सॉल्व कर दीजिए, आपको मिल जाएगा 200 अपॉन 3। तो फाइनल आपको क्या मिलेगा 66.66 वाट। ठीक है फ्रेंड, तो ये फ्रेंड एक फार्मूला होता है, इसमें आप वैल्यू पुट करके आपको आंसर मिल जाएगा। ठीक है, तो एक बार चेक करते हैं कौन सा ऑप्शन ठीक है हमारा। तो ऑप्शन में जो हमारा बी होगा वो उसमें करेक्ट हो जाएगा। Question number 88, what will be the value of current I for the given circuit diagram. तो फ्रेंड इस क्वेश्चन में आपको करंट की वैल्यू बतानी है। फिर इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। ठीक है, तो फ्रेंड आपको दिख रहा होगा यहाँ पर ये 40 ओम और 5 ओम किस में है फ्रेंड, ये सीरीज में है। और फ्रेंड 10 ओम और 10 ओम भी किस में है फ्रेंड, ये, ये भी सीरीज में है। तो पहले इसको ना आर इक्विवेलेंट की वैल्यू निकाल देते हैं यहाँ पे। तो देखिए आर इक्विवेलेंट की वैल्यू निकालना चाहूँ अगर मैं, तो मैं कैसे लिखूंगा, देखिए 40 और 5 किस में है फ्रेंड, ये सीरीज में है, तो ये कितना हो जाएगा 40 प्लस 5, ये सीरीज में है ना। और फ्रेंड उसका जो कॉम्बिनेशन है वो 10 ओम और 10 ओम के साथ किस में हो जाएगा, पैरेलल में। ठीक है, तो ये हो गया 10 प्लस 10। ठीक है, एक फ्रेंड कितना हो जाएगा, ये तो 45 हो गया, पैरेलल कितने हैं ये 20 के। तो सॉल्व कर दीजिए आप, 45 मल्टीप्लाई बाई 20 अपॉन 45 प्लस 20। ठीक है, अब इसको सॉल्व कर लीजिए, फ्रेंड ये आपको मिल जाएगा 13.84। ठीक है, अब हम लोग क्या करते हैं, सर्किट को फिर से ड्रॉ करते हैं।
ये हो गया ट्वेंटी ओम और एक आपने इनको सॉल्व कर लिया, ये भी इसके साथ क्या हो जाएगा, सीरीज में कनेक्ट हो जाएगा। ये तो सिक्सटी वोल्ट हो गया, यहाँ से करंट आई एम्पियर आ रही है, ठीक है। ये ट्वेंटी ओम है और फ्रेंड इसकी वैल्यू कितनी आ गई थी, थर्टीन पॉइंट एट फोर ओम, ठीक है। अब अगर मुझे आर इक्विवेलेंट निकालना हो तो आपको दिख रहा होगा जो थर्टीन पॉइंट एट फोर है ये सीरीज में है ट्वेंटी ओम के साथ, तो फाइनल आपको रेजिस्टेंस कितना मिल जाएगा, थर्टीन पॉइंट एट फोर। अब आपसे करंट की वैल्यू पूछी गई थी तो आप क्या लिखेंगे, I equal to V upon R equivalent. Voltage की फाइनल वैल्यू कितनी है, सिक्सटी है, और आर इक्विवेलेंट की वैल्यू कितनी है, थर्टीन पॉइंट एट फोर। यहाँ से कितना आ जाएगा, वन पॉइंट सेवन सेवन एम्पियर, ठीक है। तो ऑप्शन में जो हमारा ए होगा वो उसमें करेक्ट हो जाएगा। Question number eighty nine, determine the value of reactive power in VAR of a circuit having power factor of 0.6 when the apparent power of the circuit is 120 volt ampere। तो फ्रेंड इस क्वेश्चन में आपको आपसे रिएक्टिव पावर की वैल्यू पूछी गई है और आपको पावर फैक्टर की वैल्यू गिवन है और आपको एपरेंट पावर की भी वैल्यू गिवन है। चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो फिर सबसे पहले जो वैल्यू गिवन है उनको यहाँ पे लिख लेते हैं। देखिए फ्रेंड आपको पावर फैक्टर गिवन है तो आप लिख लीजिए cos phi equal to zero point six, ठीक है। एपरेंट पावर आपको गिवन है, एपरेंट पावर, ठीक है, एस इक्वल टू कितना है, वन ट्वेंटी वोल्ट एम्पियर, ठीक है। आपसे क्या पूछी गई है, आपसे फ्रेंड रिएक्टिव पावर की वैल्यू पूछी गई है, रिएक्टिव पावर आपको निकालनी है। देखिए फ्रेंड सबसे पहले एक्टिव पावर की बात करते हैं। एक्टिव पावर का जो फॉर्मूला होता है, active power P equal to V R M S I R M S cos phi, ठीक है। और फ्रेंड एपरेंट पावर का फॉर्मूला क्या होता है, V R M S into I R M S. तो मैं एक्टिव पावर को फ्रेंड क्या लिख सकता हूँ, सीधे सीधे एस इंटू कॉस फाई, क्योंकि V R M S I R M S क्या होती है, एपरेंट पावर होती है, और उसको डिनोट किससे करते हैं, एस से करते हैं। तो इसका मतलब एपरेंट पावर आपको गिवन है कितनी है, one twenty multiply by power factor कितना है, जीरो पॉइंट सिक्स। तो फ्रेंड ये कितना आ जाएगा, seventy two watt. Means active power की जो वैल्यू आ गई वो सेवेंटी टू वॉट हो गई। अब देखिए friend apparent power equal to क्या होता है, एपरेंट पावर इक्वल टू होता है एक्टिव पावर का स्क्वायर प्लस रिएक्टिव पावर का स्क्वायर। ठीक है, यहाँ से मैं क्या लिख सकता हूँ, एस स्क्वायर बराबर P square plus Q square, दोनों तरफ आप स्क्वायर कर लो। अब आपसे रिएक्टिव पावर की वैल्यू पूछी गई है तो आप क्या लिख सकते हो, Q square equal to S square minus P square, या फिर क्यू बराबर under root S square minus P square. ठीक है, तो रिएक्टिव पावर कितनी है फ्रेंड्स, रिएक्टिव पावर है 120, तो 120 का स्क्वायर माइनस एक्टिव पावर कितनी है, 72 का स्क्वायर। ठीक है, अब आप इसको आगे सॉल्व कर दीजिए, वन सेकेंड। तो फ्रेंड क्या हो जाएगा, Q equal to under root one forty four zero zero minus five one eight four. ठीक है फ्रेंड, आपको मिल जाएगा अंडर रूट 9216। तो फ्रेंड यहाँ से रिएक्टिव पावर का आंसर क्या आ जाएगा, 96 VAR volt ampere reactive. तो फ्रेंड रिएक्टिव पावर की जो वैल्यू है वो है 96 VAR volt ampere reactive. तो एक बार चेक करते हैं कौन सा ऑप्शन ठीक है हमारा। तो ऑप्शन में जो हमारा डी होगा वो उसमें करेक्ट हो जाएगा। Question number 90, which of the following option is true for resonance condition in series RLC circuit। तो फ्रेंड देखो रेजोनेंस कंडीशन में क्या होता है, जो एक्सएल होता है वो एक्ससी के बराबर हो जाता है। ठीक है, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ फॉर सीरीज रेजोनेंस कंडीशन, ठीक है, एक्सएल बराबर क्या हो जाता है फ्रेंड, एक्ससी होता है। ठीक है, तो ऑप्शन में जो हमारा डी होगा वो उसमें करेक्ट हो जाएगा। Question number 91, what is power supply by the DC voltage source in the circuit shown below। तो फ्रेंड इस क्वेश्चन में आपको ये बताना है कि डीसी वोल्टेज सोर्स कितनी पावर सप्लाई कर रहा है, ये आपको बताना है। चलिए क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। ठीक है फ्रेंड, तो सबसे पहले हम लोग फ्रेंड क्या करते हैं, यहाँ पे आर इक्विवेलेंट की वैल्यू को फाइंड आउट कर लेते हैं। तो आपको दिख रहा होगा 3 ओम और 6 ओम फ्रेंड किसमें, ये दोनों पैरेलल में हैं। ठीक है, तो यहाँ से मैं लिख देता हूँ आर इक्विवेलेंट क्या हो जाएगा फ्रेंड, देखिए 3 और सिक्स किसमें है फ्रेंड, पैरेलल में है, ठीक है। और इनका जो कॉम्बिनेशन होगा वो वन ओम के साथ किसमें होगा फ्रेंड, सीरीज में होगा। देखो यहाँ से आप देखिए ये दोनों किसमें फ्रेंड, पैरेलल में है और इनका जो कॉम्बिनेशन होगा वो वन ओम के साथ किसमें होगा, सीरीज में होगा। तो मैंने क्या लिख दिया है, थ्री पैरेलल सिक्स प्लस वन, ठीक है। अब आप इसको सॉल्व कर लीजिए, तो three multiply by six upon three plus six plus कितना हो जाएगा वन, तो कितना हो जाएगा ये eighteen upon nine plus one, कितना हो जाएगा friend, two plus one equal to three ohm. तो फ्रेंड आर इक्विवेलेंट की जो वैल्यू आ गई है वो है थ्री ओम। अब आपसे पावर पूछी गई है तो देखिए देखिए फ्रेंड पावर का फार्मूला क्या होता है, पी बराबर V square upon R equivalent, ठीक है। वोल्टेज कितना है फ्रेंड, देखिए वोल्टेज है थ्री वोल्ट की बैटरी लगी है यहाँ पर, थ्री मल्टीप्लाई बाई थ्री हो जाएगा अपॉन आर इक्विवेलेंट कितना है फ्रेंड, ये भी थ्री आ गया। यहाँ से कितना मिल जाएगा आपको थ्री ओम, थ्री वॉट्स। जो पावर जो पावर सप्लाई होगी डीसी वोल्टेज के थ्रू वो होगी थ्री वॉट. तो ऑप्शन में जो हमारा इसमें डी होगा वो उसमें करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। Question number ninety two, Kirchhoff first and second law are respectively based on the conservation of option number A energy and charge, option number B charge and energy, option number C mass and charge, option number D mass and energy. तो फ्रेंड तो किरचॉफ का जो फर्स्ट लॉ होता है वो फ्रेंड बेसिकली बेस्ड होता होता है चार्ज पे, और फ्रेंड जो किरचॉफ का जो सेकंड लॉ होता है वो फ्रेंड बेसिकली बेस्ड होता है एनर्जी पे। तो ऑप्शन नंबर जो हमारा बी होगा वो उसमें करेक्ट हो जाएगा। Question number ninety three, the current in this circuit is. तो फ्रेंड इस क्वेश्चन में आपसे करंट की वैल्यू पूछी गई है। तो फ्रेंड सिंपल आपको क्या करना है, यहाँ पे सिंपल आपको केबीएल लगाना है। चलिए केबीएल लगा देते हैं। देखिए अब क्या करिए, यहाँ पे एक केबीएल लगा दीजिए। आप क्या लिख लेंगे यूजिंग केबीएल। फ्रेंड क्या हो जाएगा, माइनस का थर्टी सिक्स, मैं हमेशा पहला साइन लेता हूँ, प्लस यहाँ पे फ्रेंड क्या साइन आएगा पॉजिटिव और ये नेगेटिव, तो माइनस का thirty six plus four into I naught plus five I naught equal to zero. यहाँ से कितना हो जाएगा माइनस का thirty six plus nine I naught equal to zero, means nine I naught equal to thirty six. तो आई नॉट कितना हो जाएगा थर्टी सिक्स अपॉन नाइन, ये कितना आ जाएगा फ्रेंड फोर एम्पियर।
ठीक है, तो ऑप्शन नंबर हमारा डी होगा वो उसमें करेक्ट हो जाएगा। सिंपल आपको के बी लगाना हो तो आपको करंट की वैल्यू यहाँ से मिल जाएगी। Question number 94, two unequal resistance are connected in parallel, then option number A, large current flow through higher resistance, option number B, less current flow through smaller resistance, option number C, equal current flow through both the resistance, option number D, large current flow through smaller resistance. तो देखिए फ्रेंड, करंट और रेजिस्टेंस में फ्रेंड क्या, करंट और रेजिस्टेंस में फ्रेंड देखिए क्या क्या रिलेशन होता है। देखिए करंट और रेजिस्टेंस में क्या रिलेशन होता है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल स्टेप से। इसका मतलब ये फ्रेंड्स, अगर रेजिस्टेंस की वैल्यू ज़्यादा होगी तो करंट की वैल्यू क्या होगी फ्रेंड्स, मिनिमम होगी, है ना। तो ऑप्शन नंबर इसमें डी देखिए, अगर large current flow through smaller resistance में अगर करंट की वैल्यू ज़्यादा हो जाएगी तो रेजिस्टेंस की वैल्यू क्या हो जाएगी फ्रेंड्स, कम हो जाएगी ना। अगर करंट की वैल्यू को मैं ज़्यादा करूँगा तो रेजिस्टेंस की वैल्यू क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। हो जाएगी क्यों? क्योंकि करंट और रेजिस्टेंस में क्या होता है फ्रेंड, इन्वर्सली रिलेशन होता है। तो ऑप्शन नंबर हमारा डी होगा वो उसमें करेक्ट हो जाएगा, large current flow through smaller resistance. Question number 95, two resistor of 200 ohm and 100 ohm are connected in parallel to a 100 voltage source. Total current taken by the circuit will be. तो फ्रेंड आपसे ना टोटल करंट की वैल्यू को पूछी गई है ना, रेजिस्टेंस की वैल्यू आपको गिवन है। तो आप क्या क्या, क्या करिए, पहले यहाँ पर इनका आर इक्विवेलेंट निकाल लीजिए, है ना। जैसा क्वेश्चन में गिवन है 200 ओम ऑन एंड क्या है फिर 100 ओम, दोनों किसमें है, ये दोनों कनेक्टेड है पैरेलल में, ठीक है। तो मैं क्या लिख सकता, ऐसे लिख देता हूँ, आर वन की जो वैल्यू है वो 200 ओम है और आर टू की वैल्यू कितनी है फ्रेंड्स, ये है 100 ओम। ये दोनों किस में कनेक्टेड है, पैरेलल में है। तो आप यहाँ से आर इक्विवेलेंट की वैल्यू पहले निकाल लीजिए, कितना हो जाएगा 200 पैरेलल 100, ठीक है। तो 200 मल्टीप्लाई बाई 100 अपॉन यहाँ कितना आ जाएगा 300, ठीक है। यहाँ से क्या मिल गया 200 अपॉन 3 ओम। तो फ्रेंड आपसे क्या पूछी गई है, करंट की वैल्यू पूछी गई है, टोटल करंट क्या हो जाएगा, आई बराबर वी अपॉन आर इक्विवेलेंट. तो वोल्टेज की वैल्यू कितनी है फ्रेंड, वोल्टेज की वैल्यू है फ्रेंड 100 और आर इक्विवेलेंट की वैल्यू 200 डिवाइड बाई 3। तो यहाँ से क्या मिल जाएगा 100 मल्टीप्लाई बाई 3 अपॉन 200, ठीक है। तो यहाँ से कितना मिल जाएगा आपको 1.5 एम्पियर।
ऑप्शन में जो हमारा डी होगा वो उसमें करेक्ट हो जाएगा 1.5 ampere. Question number 96, an alternating voltage is given by the expression V बराबर 200 sin 314t plus pi by 3 volt. The maximum value and frequency of the voltage are respectively. तो फ्रेंड आपको ना मैक्सिमम वैल्यू निकालनी है और फ्रीक्वेंसी निकालनी है वोल्टेज की, और आपको एसी वोल्टेज का जो एक्सप्रेशन है वो आपको गिवन है। ठीक है, तो चलिए इसको सॉल्व कर लेते हैं। देखिए आपको जो वोल्टेज की जो वैल्यू है वो है V बराबर 200 साइन ब्रैकेट में 314t plus pi by three, ये आपको गिवन है फ्रेंड। उसको कंपेयर करते हैं स्टैंडर्ड इक्वेशन से, तो V equal V M sine omega T. ठीक है, तो ओमेगा टी बराबर क्या हो जाएगा friend, 314t means omega बराबर क्या हो जाएगा 314, और फ्रेंड ओमेगा बराबर क्या होता है टू पाई एफ होता है, तो two pi F equal to three one four two multiply by pi की वैल्यू पुट कर लीजिए। ठीक है, एफ आपको निकालना है, फ्रिक्वेंसी आपको निकालनी है, तो एफ बराबर क्या हो जाएगा 314 upon two multiply by three point one four. तो यहाँ से पहले आपको क्या मिल जाएगा, ऊपर हंड्रेड हो जाएगा ना, तो हंड्रेड अपॉन टू कितना हो जाएगा 50 हर्ट्स। तो फिर देखिए फ्रिक्वेंसी की जो वैल्यू आ गई वो 50 हर्ट्स है। अब देखिए फ्रेंड आपसे ना मैक्सिमम वोल्टेज की वैल्यू पूछी गई तो आप उसको कंपेयर कर दीजिए, तो आप वी एम की वैल्यू कितनी हो जाएगी 200। तो देखिए फिर मैक्सिमम वोल्टेज की वैल्यू आ गई 200 वोल्ट और फ्रिक्वेंसी की जो वैल्यू आ गई वो है 50 हर्ट्स। तो यहाँ से वो चेक करते हैं, तो ऑप्शन में जो हमारा डी है वो उसमें करेक्ट, करेक्ट हो जाएगा 200 वोल्ट एंड 50 हर्ट्ज। फ्रेंड आज हमने BEE का पार्ट नंबर 16 डिस्कस किया। फ्रेंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay, thank you.